फ्रेंड्स, तो यहाँ पर अब मैं बताऊंगा आपको कि किस तरह से जो एड्रेस वेरिफिकेशन पिन आता है उसको कहाँ डाला जाता है, कैसे डाला जाता है। क्वाड यूट्यूब वाला, इसको मैंने स्टार मार्क कर दिया था। आप जाइए इसमें, यहाँ पर enter the code into AdSense, उस पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा जो अपने को जहाँ जाना है। अपने को गो डाउन, यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। वैसे गूगल पर जाके वहाँ से भी साइन इन कर सकते हो और यहाँ से भी अपन साइन इन कर सकते, मिल जाएगा यहाँ से आप, ठीक है। ये गूगल एडसेंस का अपना पेज आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब ये लोग बोल रहे हैं कि बाईस जून को हमने भेज दिया था। अब यहाँ पे अपन क्लिक करेंगे, वेरीफाई पे क्लिक करते हैं। Verification process, verify your identity. देखिए ऊपर दिखा रहा ना आइडेंटिटी वेरिफिकेशन डन, ये तो पहले ही हो गया था। अब यह एड्रेस वेरिफिकेशन डन चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे डिजिट सिक्स डिजिट वाला जो पिन आया था ना वो डालना है, तो मेरा था ये डाल रहा हूँ मैं, तो ठीक है, कंप्लीटेड आ गया, एड्रेस वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। अब इसके बाद में अगली स्टेप जो हमें करनी होती है यहाँ पर वो होता है अपना बैंक अकाउंट डिटेल डालना। बैंक अकाउंट डिटेल डालें, ठीक है, और ये आ जाता है फिर, ठीक है। ये मेरी अर्निंग दिखा रहा है, ठीक है। अब अपना मेन मकसद है यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल ऐड करना, ठीक है। तो ये add payment method will ask for all your bank beneficiary ID जो होता है ये ऑप्शनल होता है, इसको छोड़ो आप। Name on the bank account, ठीक है, मेरा नेम नेम क्या है, यहाँ एफ एस सी कोड आ जाएगा, यहाँ स्विफ्ट कोड आ जाएगा। स्विफ्ट कोड I hope दोस्तों आपको पता होगा, स्विफ्ट कोड होता है दोस्तों आ, किसी भी बैंक से इंटरनेशनल जो ट्रांजैक्शन होती है, ठीक है, पैसा आ रहा जा रहा, फॉरेन से पैसा आ रहा जा रहा, तो उसके लिए स्विफ्ट कोड मैंडेटरी होता है, ठीक है। तो वो स्विफ्ट कोड यहाँ पर डालना पड़ेगा क्योंकि यूट्यूब में पैसा डॉलर्स में, डॉलर से रुपये में कन्वर्ट होकर आता है, बाहर से आता है। यहाँ अकाउंट नंबर, यहाँ रीटाइप अकाउंट नंबर, ठीक है। ये करने के बाद फिर इसको set as primary payment method और सेव कर देना है, ठीक है। तो पूरी तरह से ऐड होने के बाद, सारी डिटेल जाने के बाद, swift code, I F S C code, name, account number सब कुछ जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि wire transfer to bank account this this, मेरा नाम आ रहा है। और इसमें रिमूव या एडिट भी कर सकते हैं। एच डी एफ सी में ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन इक्कीस तारीख को पेमेंट ट्रांसफ़र होता ना तो बाईस तेईस तक आ जाता है। एस बी आई में छः छः सात सात दिन में ट्रांसफ़र होता है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना एड्रेस वेरिफिकेशन पिन आने के बाद अपनी बैंक डिटेल डाल के अपने आप को आगे बढ़ा सकते हो और पेमेंट रिसीव करने के लिए रेडी हो सकते हो।